नमस्कार, आप देख रहे हैं DRV NEWS. DRV NEWS में आप सभी का स्वागत है। मैं मेघा खाड़े। देश में पहली बार drone द्वारा आतंकी हमला हुआ। आइए जानते हैं क्या कुछ है इस रिपोर्ट में। रिपीट। आतंकियों ने drone द्वारा हाई सिक्योरिटी वाले जम्मू एयरफोर्स स्टेशन को निशाना बनाया। शनिवार आधी रात को हाई सिक्योरिटी वाले एयरफोर्स स्टेशन में दो धमाके हुए। हमले में एयरफोर्स स्टेशन की एक इमारत की छत में सुराख हो गया। दो जवान मामूली रूप से जख्मी हो गए। आतंकियों का निशाना तकनीकी airport में खड़े विमान थे। हमले के बाद उधमपुर समेत सभी एयरफोर्स स्टेशनों की सुरक्षा बढ़ा दी गई। पूरे प्रदेश में अलर्ट घोषित कर दिया गया। एयरफोर्स के साथ एनआईए ने भी इस हमले की जांच शुरू कर दी है। दो आरोपियों को हिरासत में लेकर पूछताछ की जा रही है। वायुसेना के वरिष्ठ अधिकारी भी जम्मू पहुंच गए हैं। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह खुद पूरी स्थिति पर नजर रखे हुए हैं। रक्षा मंत्री ने उप वायुसेना प्रमुख air marshal H S Arora से फोन पर बात कर घटना की जानकारी ली है। एयरफोर्स स्टेशन में शनिवार देर रात आतंकियों ने पाँच मिनट के भीतर दो धमाके किए गए। एक धमाका खुले मैदान में तो दूसरा एक इमारत की छत पर हुआ। धमाके में इमारत की छत पूरी तरह उखड़ गई। दोनों धमाके जीपीएस रहित drone से किए गए। DRV NEWS में बस अभी के लिए इतना ही। बने रहिए हमारे साथ ऐसी ही खास खबरें देखने और सुनने के लिए। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, इसे लाइक, कमेंट और शेयर करना बिल्कुल ना भूलिए। मुझे और मेरी पूरी टीम को दीजिए इजाज़त। धन्यवाद।